Hello friends, welcome to my Study Fit channel. दोस्तों, विगत वर्षों में पूछे गए प्रत्येक टॉपिक से टॉपिक वाइज क्वेश्चंस मैं आपके सामने प्रस्तुत कर रही हूँ, चाहे वो K V S, N V S, T G T, P G T, L T, चाहे अदर स्टेट के टीजीटी, पीजीटी हो, सभी के क्वेश्चंस इसमें समाहित हैं टॉपिक वाइज। तो ये परिसंचरण, परिसंचरण तंत्र का टॉपिक है, इससे संबंधित दो वीडियो बना चुकी हूँ। दोस्तों, मैं सीरीज वाइज रोज का रोज आपके समक्ष वीडियो, वीडियो ला रही हूँ। ये आपका दसवां सीरीज है। दोस्तों, प्रत्येक क्वेश्चन को ध्यानपूर्वक देखिएगा। मैं प्रत्येक क्वेश्चन का सही आंसर देने के साथ साथ उसका एक्सप्लेनेशन भी कर रही हूँ, जिससे आपके, आपको उस क्वेश्चन के बारे में पूरी जानकारी हो सके। दोस्तों, यदि चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे जो भी मैं नया वीडियो अपलोड करूंगी उसका नोटिफिकेशन आपके पास जाता रहेगा। तो दोस्तों, चलिए स्टार्ट करते हैं आज के सीरीज को। दोस्तों, पहला क्वेश्चन है कि शरीर रचना यानी एनाटॉमिकल भाषा में हृदय के मांसपेशी को कहते हैं। तो इसका सही आंसर है मायोकार्डियम। दोस्तों, शरीर रचना या एनाटॉमिकल भाषा में हृदय के मांसपेशी को मायोकार्डियम कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हृदय की दीवार का मध्य कोर्स कौन सा है? हृदय की दीवार का मध्य कोर्स कौन सा है? जैसा कि दोस्तों मैं पिछली वीडियो में कई बार बता चुकी हूं कि हृदय तीन दीवारों से घिरी होती है, तीन परतों से घिरा होता है, पेरिकार्डियम, मायोकार्डियम, इंडोकार्डियम। सबसे बाहरी परत पेरिकार्डियम, मध्य का परत मायोकार्डियम एंड सबसे निचला परत इंडोकार्डियम, जिसमें चार कक्ष होते हैं, दो ऊपर के कक्ष अलिंद, दो नीचे के कक्ष निलय होते हैं, इंडोकार्डियम में होते हैं। जो सबसे बाहरी परत होता है पेरिकार्डियम, दो परतों से बना होता है, जिसमें एक सेरस नामक द्रव बहता है, भरा रहता है। और मध्य का परत क्या कहलाता है? मायोकार्डियम। क्वेश्चन क्या है? हृदय की दीवार का मध्य कोर्स कौन सा है? तो मायोकार्डियम। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि बेस मेटाबॉलिक दर में व्यक्ति दर व्यक्ति भिन्नता हो सकती है, परंतु वह व्यक्ति की भिन्नता निर्भर करता है, किस पर निर्भर करता है? कह रहा है कि बेसल मेटाबॉलिक दर में व्यक्ति दर व्यक्ति भिन्नता हो सकती है, बट वह जो भिन्नता होती है व्यक्ति की मात्रा किस पर निर्भर करता है? इसका सही आंसर होगा शारीरिक गतिविधि पर। जैसा आपका शारीरिक गतिविधि होगा उसके अनुसार उसकी व्यक्ति दर व्यक्ति भिन्नता होगी। यहाँ पे दोस्तों बेसल मेटाबॉलिक दर यानी बीएमआर, बीएमआर का फुल फॉर्म क्या होता है? बेसल मेटाबॉलिक दर। यह ऊर्जा का एक नंबर होता है जो कैलोरी में मापा जाता है। और व्यक्ति का बीएमआर प्रायः शारीरिक गतिविधि पर निर्भर करता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि श्वेत रुधिराणु यानी डब्ल्यूबीसी का मुख्य कार्य होता है। क्या होता है डब्ल्यूबीसी का मुख्य कार्य? दोस्तों इसका मुख्य कार्य होता है बैक्टीरिया से रक्षा करना। यह हमें रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाता है, बैक्टीरिया से रक्षा करता है। यह प्रायः दोस्तों बैक्टीरिया व अन्य रोगाणुओं या कि हमारे शरीर की रक्षा करता है बाहरी जीवाणुओं से। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित में से किससे आयु को प्रतिस्थापित कर अधिकतम एचआर की गणना की जाती है? तो इसका सही आंसर होगा 220। यानी दोस्तों 220 में से आप अपनी आयु को जब घटा देंगे तो आपका अधिकतम एचआर यानी मैक्सिमम हार्ट रेट की गणना का पता चलता है। जैसे कि एग्जाम्पल के लिए आपका उम्र 45 वर्ष है, आपको अपना अधिकतम हार्ट रेट जो व्यायाम के समय अधिकतम हार्ट रेट होता है उसको पता करना है, तो आप एम एच आर यानी मैक्सिमम हार्ट रेट ज्ञात करने के लिए 220 में से 45 घटा देंगे, आएगा 175, यानी कि 175 आपका अधिकतम हृदय गति यानी मैक्सिमम हार्ट रेट है जो प्रति मिनट व्यायाम के दौरान इस व्यक्ति की होनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि हृदय के विषय में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? पहला है, ए है, यह सीने में फेफड़ों और मध्य पट के बीच केंद्रीय अवनमन के ऊपर स्थित होता है, ये तो सही लग रहा है। बी है, इसका वजन लगभग 1300 ग्राम होता है, ये तो आपको एकदम गलत लग रहा है क्योंकि इसका वजन होता है 300 से साढ़े ढाई सौ से 300 ग्राम होता है हृदय का वजन। एंड तीसरी है, यह एक पट द्वारा बाएं और दाएं दो भागों में विभक्त किया जाता है, ये भी ये सही लग रहा है क्योंकि एक सेप्टम द्वारा हृदय दाएं बाएं दो भागों में विभाजित होता है। डी है, हृदय का प्रत्येक भाग आगे दो प्रकोष्ठों अर्थात आर्टियम और यानी आर्टियम यानी अलिंद और निलयों में उपविभाजित होता है, ये भी सही है दोस्तों। यानी कि इसमें गलत ऑप्शन कौन है, यानी कौन इस, इसमें छांटना है कि इसमें कौन सही नहीं है, तो इसका बी ऑप्शन जो इसका बताया है कि इसका वजन लगभग 1300 ग्राम होता है, नहीं दोस्तों इसका हृदय का वजन जो है आपका 250 से 300 ग्राम होता है, तो ए ऑप्शन आपका बी सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, मानव हृदय का वजन होता है कितना होता है, जबकि अभी तुरंत मैंने बताई। Option number C correct answer है 250 से 300 ग्राम। एंड दोस्तों मनुष्य एक मिनट में कितनी बार मनुष्य का हृदय धड़कता है, तो 72 से 75 बार।
और नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, इस प्रकार से भी क्वेश्चन पूछता है कि एक प्रौढ़ हृदय का वजन होता है कितना लगभग, तो इसका भी आंसर होगा ढाई सौ से तीन सौ ग्राम के लगभग, यानी कि दो सौ साठ से तीन सौ ग्राम। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, जिन व्यक्तियों के रक्तचाप का पठन, खाली स्थान है आपको भरना है, जिन व्यक्तियों का रक्तचाप का पठन इतना एम एम एच जी से ऊपर होता है कि उन्हें उच्च रक्तचाप का मरीज माना जाता है। मतलब कितना एम एम एच जी से ज्यादा होगा आपका रक्तचाप कि आपको उच्च रक्तचाप का मरीज माना जाएगा। तो इसका सही आंसर है एक सौ चालीस नब्बे। आपका हार्ट रेट होता कितना है दोस्तों? एक सौ बीस अस्सी होता है, एक सौ बीस अस्सी होता है। अब एक सौ चालीस नब्बे से ऊपर जब चला जाता है हार्ट रेट, रक्तचाप, तो उच्च रक्तचाप की श्रेणी में आ जाता है। आपका नॉर्मल रक्तचाप कितना होता है? एक सौ बीस अस्सी। एक होता कैसे है दोस्तों, हृदय में सिस्टोल और डायस्टोल, हृदय संकुचन करता है और प्रकुंचन करता है। जब सिस्टोल करता है यानी संकुचित, जो हमारे हृदय का बायां निलय होता है जहां से रक्त एरोटा यानी महाधमनी के रास्ते समस्त शरीर में भेजा जाता है, तो जब बायां निलय संकुचित होता है उस दौरान रक्त का जो दाब धमनियों पर पड़ता है उसे सिस्टोल कहते हैं, सिस्टोलिक प्रेशर कहते हैं, यानी उच्च रक्तदाब कहते हैं। एंड डायस्टोलिक प्रेशर जो होता है वह जब बायां निलय रक्त को भेजने के बाद पुनः संकुचित यानी प्रकुंचित होता है यानी डायस्टोल होता है, तो उस समय जब रक्त भरता है उस दौरान जो दाब धमनियों पर पड़ता है उसे डायस्टोलिक प्रेशर कहते हैं। इसका कितना होता है? अस्सी एम एम एच जी प्रेशर होता है, और जबकि सिस्टोलिक का एक सौ बीस होता है। तो रक्तचाप कितना होता है? एक सौ बीस अस्सी होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, यानी एक सौ बीस जाने का और अस्सी रक्त को आने भरने का, ये आपके रक्तचाप होता है। एक सौ चालीस से नब्बे से अधिक हो जाएगा तो आप उच्च रक्तचाप के मरीज हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि मानव का सामान्य रक्तचाप होता है, जैसे कि मैं अभी तुरंत बताई हूं, इसका सही आंसर होगा मानव का सामान्य रक्तचाप कितना होता है? एक सौ बीस अस्सी M M M, M M H G.
नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, एक स्वस्थ व्यक्ति में सिस्टोलिक दबाव का दायरा यानी रेंज कितना होता है? जैसे कि सिस्टोलिक डायस्टोलिक दोनों, सिस्टोलिक 120 होता है, डायस्टोलिक 80 होता है, लेकिन एक दायरा यानी मिनिमम औसत पूछा है तो इसका सही आंसर होगा 110 से 125 एम एम एच जी। एग्जैक्ट 120 होता है, पर एक दायरा या रेंज पूछा है इस तरह से, तो आप 110 125 एम एम एच जी, 110 से 125 एम एम एच जी होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, स्फिग्मोमैनोमीटर किसका मापन करता है? जैसा कि आप सबको पता होगा, रक्तचाप का यानी रक्तदाब का मापन करता है स्फिग्मोमैनोमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, परिसंचरण तंत्र का मुख्य अंग है कौन सा है? तो हृदय है, ये सभी आपको पता है। हृदय के चार कक्ष होते हैं, ऊपर के दो कक्षों को अलिंद कहते हैं, दाया अलिंद बायां अलिंद, और नीचे के दो कक्षों को निलय कहते हैं, दाया निलय बायां निलय। एंड दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, वेंट्रिकल एक हिस्सा है। वेंट्रिकल का मतलब होता है हिंदी में निलय, तो किसका हिस्सा है? हृदय का। Option number C correct answer हो जाएगा। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन होता है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, हृदय में कितने चैम्बर होते हैं यानी कितने कक्ष होते हैं? तो हृदय हृदय के दोस्तों चार कक्ष होते हैं। अब भाग पूछेगा कितने भाग होते हैं, दो भाग होते हैं, दायां भाग बायां भाग, एक सेप्टम द्वारा दो भागों में बटा होता है। चार कक्ष होते हैं, तो चारों कक्ष का क्या क्या नाम है दोस्तों? ऊपर के दो कक्षों को अलिंद कहते हैं, नीचे के दो कक्षों को निलय कहते हैं। अलिंद यानी आर्टियम और निलय यानी वेंट्रिकल। अलिंद दाएं भाग, दोस्तों हृदय के दाएं भाग में अशुद्ध रक्त बहता है, जहां दाएं अलिंद में जो हमारी सिराएं होती हैं वो समस्त शरीर से अशुद्ध रक्त ला करके दाएं अलिंद में लाती हैं। दाएं अलिंद से रक्त बाएं दाएं निलय में आता है, दाएं निलय से रक्त पल्मोनरी धमनी के रास्ते फेफड़े में जाता है, फेफड़े से शुद्ध होकर के पल्मोनरी शिरा के रास्ते बाएं अलिंद में आता है और बाएं अलिंद से बाएं निलय में आता है, बाएं निलय से शुद्ध रक्त समस्त एरोटा यानी महाधमनी के रास्ते समस्त शरीर में भेजा जाता है। तो इस प्रकार हृदय के चार चेंबर यानी चार कक्ष होते हैं और दो भाग होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, हृदय के ऊपरी चैम्बर को क्या कहते हैं? मैं अभी तुरंत बताई हूँ, हृदय के ऊपरी चैम्बर को यानी ऊपरी कक्ष को अलिंद कहते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हृदय के किस भाग यानी चेंबर से एओर्टा जुड़ा रहता है? एओर्टा यानी महाधमनी जो होता है वो किससे जुड़ा होता है दोस्तों? बाएं निलय से जुड़ा होता है। बाएं निलय यानी निलय को क्या कहते हैं? वेंट्रिकल। तो इसका सही जवाब होगा बाएं ventricle. Option number B correct answer है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बाएं आर्ट्रियम और बाएं वेंट्रिकल के बीच वाल्व होता है। बाएं आर्टियम यानी बाएं अलिंद और बाएं वेंट्रिकल यानी बाएं निलय, यानी बाएं अलिंद और बाएं निलय के बीच जो वाल्व होता है उसे क्या कहते हैं? तो उसे दोस्तों मिट्रल वाल्व या कहते हैं। इसका ऑप्शन नंबर डी सही आंसर होगा, मिट्रल वाल्व, जिसे बाइकस्पिड वाल्व भी कहते हैं। दोस्तों हृदय में चार कपाट होते हैं यानी चार वाल्व होते हैं, जिसमें से दाएं तरफ जो दाएं अलिंद और दाएं निलय के बीच वाल्व होता है, कपाट होता है, उसे ट्राइकस्पिड वाल्व कहते हैं। ये तीन कपाटों वाला होता है। और जो बाएं तरफ बाईं अलिंद यानी आर्टियम और बाएं वेंट्रिकल यानी निलय के बीच जो वाल्व होता है उसे बाइकस्पिड वाल्व या मिट्रल वाल्व कहते हैं। और दो वाल्व सेमिलुनर वाल्व होते हैं दोस्तों, जो अर्धचंद्राकार वाल्व होते हैं। उसमें से एक होता है पल्मोनरी वाल्व, जो दाएं निलय के संकुचन होने पर अशुद्ध रक्त पल्मोनरी वाल्व के सहारे रास्ते पल्मोनरी धमनी से होते हुआ होते हुए दाएं और बाएं फेफड़ों में प्रवेश करता है। और एक वाल्व होता है एरोटिक वाल्व, जो बाएं निलय के संकुचन होने पर शुद्ध रक्त एरोटिक वाल्व के रास्ते महाधमनी एरोटा से होकर होता हुआ शरीर के विभिन्न भागों तक पहुंचता है। तो हृदय में चार वाल्व होते हैं, इसको भी ध्यान में रखिएगा, चार कपाट होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दाएं अलिंद एवं दाएं निलय के मध्य स्थित कपाट को क्या कहते हैं? इसका सही आंसर आप दे दिए होंगे क्योंकि मैं इसको विस्तृत रूप से बता दी हूँ। तो इसका सही आंसर है ट्राइकस्पिड वाल्व। दाएं अलिंद, अलिंद और दाएं निलय के बीच कौन सा कपाट होता है? Tricuspid valve. नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि हृदय के किस भाग से रक्त शरीर के विभिन्न भागों के लिए प्रवाहित होता है? किस भाग से होता है? इसका सही आंसर है बायां वेंट्रिकल यानी बाएं जो निलय होता है वहां से एरोटिक वाल्व के रास्ते एरोटा यानी महाधमनी से होता हुआ समस्त शरीर में शुद्ध रक्त भेजा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पूरे शरीर में रक्त को पंप करने वाले हृदय के अंग का नाम है। तो इसमें क्या क्या ऑप्शन दिया है? Left auricle, left ventricle, pericardium, aorta. तो इसका सही आंसर होगा लेफ्ट वेंट्रिकल यानी बायां निलय। वहीं से आपका एरोटिक वाल्व के रास्ते एरोटा से यानी महाधमनी से होता हुआ समस्त शरीर में पंप किया जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि हृदय के दाहिने निलय वेंट्रिकल से रक्त बहता है। दाहिने निलय, ध्यान से सुनिएगा, दाहिने निलय यानी वेंट्रिकल, दाहिने वेंट्रिकल से रक्त बहता है। कहाँ? अभी मैंने तुरंत बताई कि दाएं निलय से रक्त पल्मोनरी वाल्व के रास्ते पल्मोनरी धमनी से होता हुआ फेफड़ों में जाता है शुद्ध होने के लिए। तो इसका सही जवाब होगा फुफ्फुस धमनी यानी पल्मोनरी धमनी भी इसको कहते हैं या फुफ्फुस धमनी। दोस्तों आप ये ध्यान रखिएगा कि आपको ये तो बताया गया है कि हृदय में रक्त लाने ले जाने वाले दो नलिकाएं होती हैं, धमनी और शिरा। शिराएं जो होती है हमारे समस्त शरीर से अशुद्ध रक्त को हृदय में लाती हैं और जो धमनियां होती हैं हमारे शरीर हृदय से शुद्ध रक्त को समस्त शरीर में भेजती हैं। तो दोस्तों जो हमारे शिराएं होती हैं, धमनियां होती हैं, शिराएं होती हैं, उसमें अशुद्ध रक्त बहता है और जो धमनियां होती हैं उसमें शुद्ध रक्त बहता है। और जो धमनी होती है उस धमनी में शुद्ध रक्त बहता है, लेकिन एक अपवाद है कि पल्मोनरी धमनी में जो फेफड़ों तक अशुद्ध रक्त को लेकर जाता है तो धमनियों में पल्मोनरी धमनी में अशुद्ध रक्त बहता है। जबकि आपको पता है कि शिराओं में शुद्ध रक्त अशुद्ध रक्त बहता है, लेकिन पल्मोनरी शिरा जो फेफड़ों से शुद्ध रक्त को हमारे बाएं अलिंद में लाता है तो पल्मोनरी शिरा में शुद्ध रक्त बहता है। तो इसको आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि अपने अपने खेलों में अच्छे प्रदर्शन दिखाने तथा उपलब्धि प्राप्त करने के लिए कौन से खिलाड़ी बीटा ब्लॉकर्स का प्रयोग करते हैं जिससे रक्तचाप में कमी आती है तथा एकाग्रता बढ़ती है। जैसा कि दोस्तों मैंने डोपिंग वाले वीडियो में पूरे डिटेल में बताया है कि बीटा ब्लॉकर्स क्या है, अल्कोहल क्या है, स्टिमुलेंट्स क्या है, जितने भी डोपिंग से स्टिमुलेंट्स है सबके बारे में डिटेल में बताई हूँ। तो उस वीडियो को, डोपिंग वाले वीडियो को आप जा करके तीन चार वीडियो डोपिंग में बना हुआ है दोस्तों, आप डिटेल में वहां पे जाके देख सकते हैं। तो बीटा ब्लॉकर्स क्या होता है, हमारे कंपन को कम कर देता है, हमारे एकाग्रता को बढ़ा देता है, जिससे हमारे एकाग्रता वाले खेलों में खिलाड़ी इसको ज्यादा प्रयोग करते हैं। तो ये चार ऑप्शन दिया हुआ है दोस्तों एकाग्रता वाले खेलों में, इसका, इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, तीरंदाजी और निशानेबाजी में यहाँ पे बीटा ब्लॉकर्स का प्रयोग खिलाड़ी अपने अपने खेलों में अच्छे प्रदर्शन के लिए करता है। तो दोस्तों आज बस इतना ही। आई होप कि एक एक क्वेश्चन आपको अच्छे से समझ में आया होगा दोस्तों। एंड दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट में जरूर बताइएगा दोस्तों। एंड वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा दोस्तों, जिससे मुझे एक नया मोटिवेशन मिल सके, जिससे आपके लिए मैं डेली बेसिस पे वीडियो ला सकूंगी। एंड दोस्तों डेली बेसिस पे आप वीडियो जरूर देखते रहिएगा और अपने प्रैक्टिस को करते रहिएगा, क्योंकि सफलता एक दिन में नहीं मिलती है दोस्तों, रोजाना आपको डेली बेसिस पे प्रैक्टिस करना पड़ता है। एंड दोस्तों जितने भी टॉपिक्स अभी थियोरेटिकल में बचा हुआ है थ्योरी सेशन में, उसको भी मैं पूरा करूंगी। और एमसीक्यू क्वेश्चंस तो मैं आपके सामने प्रस्तुत कर ही रही हूं, तो दोनों पार्ट्स को मैं पूरा करती रहूंगी। आप मेरे चैनल पे सिलेबस के अकॉर्डिंग पढ़ने के लिए एंड के लिए दोनों के लिए बेहतरीन तैयारी के लिए मेरे चैनल को डेली बेसिस पे वॉच कर सकते हैं। एंड दोस्तों आप चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे जो भी मैं नया वीडियो अपलोड करूंगी उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।